समीर भाई यह cooler कैसा होने वाला है इसके बारे में कुछ बताएं यह cooler ऐसा होने वाला है कि AC भी फेल दोस्तो देखो ऐसा cooler आपको दिखाया जाएगा कि AC भी फेल हो जाएगा दोस्तो यहां पर आपको मिलने वाले सारे लोहे के cooler देख सकते हैं बहुती कम प्रैस के अंदर जो पुरा लोहे के cooler भी मिलेंगे और प्लास्टिक के cooler भी मिलेंगे A2Z सारे साइड आपको मिलने वाले हैं देख सकते हैं बहुत बड़ा वेराउस होने वाला है हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल सिरास सहफित दोस्तों सिरास सहफिकी एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों जैसे कि आपको पता है इस टाइम बहुत ज़्यादा गर्मी है दिल्ली के अंदर बागी और भी जगे बहुत ज़्यादा सर्षे वीर में प्लास्टिक के अंदर सोच के यंदर आपकी सोप का क्या नाम रहने वार वारे भी में है वीज़ता कि लूहेइकात फ्रीक फूलर हमारी शोर्ब दिश सिलमपूर जाफरवद रोड में रोड सिलमपूर रेड लाइट ठीक है तो दोस्तो अगर आप डिल्ली के अंदर रहते हैं तो आप आसकते हैं यहां पर आपको बहुत सारी वरायटी मिल लिएएगी तो आप डिल्ली से बाहर से हैं तो भी आप मंगवा स सेर करना है ताकि हमारा कोई भी भाई कूलर लेना चाहे तो वो ले सके समीर भाई सबसे बहले कौन सा कूलर दिखाना चाहे है सबसे पहले सर में पो दिखाने चाहंगह यह 12 एंची जी पीट में हाई-स्पीट लेगी हो इसमें पारेंची को लोगगा है पानी कानी कर टेंग इसका पचीछ नीटर पानी आया जा ता यह जा घर ना जोटानी काफी हवा होती है काफी मोटर होती है तो एक जोस्ट फैन के बाद किट में अगर लेना चाहे तो वह भी मिल जागा तो बात करें 15-3 का प्राइज एक जॉस्ट में क्या होगा और अगर आम एक्जॉस्ट के अंदर लेते हैं और तो 3,000 पा तीन आई प्रट और घ्राइब आथ का करें थोड़ी सी गारन्टी वारणटी किया मिलती है गारन्टी पांप की अगर मोर्टर में या पंप में कभी कुछ होता ना तो बदल के नहीं मिलेगी आपको अच्छा यह नहीं दिपेरिंगा कोई चक्र नहीं तो यह लो यहां पर काफी अच्छी फैसलेटी आपको बेती है अच्छा इसमें अगर हम और भी बड़ा साहिज और भी हैवी लेना चाहिए अगर फिर यह आता जिए जस्ती चकर में तो यह दस्यों साल गई नहीं जायाग अच्छा इंदर होने वाला है सारा यह दिख सकते हैं आपको इतनी सारी तरह के कूलर मिलते हैं तो हम तो यह गहना चाहेंगे अगर आप एसी के अंदर कम से कम 25-30,000 रुपे लगाते हैं तो यहां पर आपको एसी से भी अच्छा मया मिलने वाला है तो एक चेवर पुजना चाहं चाहूंगा समीर भही यह कौन सा कुलर होने वाले यह फ़ाइवर के अंदर है कूलर इसको मैं आपको उन्बॉक्स करके दिखाया थगंआ तْ हीकहतों के यह दुस्थ यह तो भूधी हःवी에요 कूलर आप देख सकते हैं आपर और वह भी फाईवर के अंदर है यह एसे करकर के दिखाया जा रहा है आपको कहीं भी नहीं जाएगा और नीचे इसके अंदर पहिये लगे वोटें कि प्लैन होता है ट्रॉली आगी आती है यह यादि पास प्रोड़ी आईगी वह भी प्रोड़ी वह लगर करके इसे एक से दूसरी पर मूफ कर सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं इसकी मोटर की तो इसमें कौन सी मोटर लगी अच्छा दो दो पंप हैं और दूसरा मैं आपको दिखाना चाहूंगा साइड से आप देख सकते हैं यह हनी पैड के अंदर होने वाला है यह यह पूरे पैड इसके काफी लॉंग टाइप तक ठंडे रहते हैं तो इस आपको पूरी इसके अंदर फैसिलेटी मिलने वालिया देख सकते हैं कूलर के अंदर चारों दरब से इस तरह से बनाएं गया है जैसे बिल्कुछ सेम एसी होता है और कितना लिटर पानी आ जाता होगा इसमें आगा 110 लिटर अच्छा जैसे एसी की बात करी हमने अभी कम से कम 30-40,000 रुपे खर्च होते हैं इसके लिए हमें कितना बैसा खर्च करना होगा यह सिर्फ 6,000 रुपे तो यह लो दोस्तों आपको 6,000 रुपे में इतना बड़ा कूलर मिलता है जो की एसी को फेल करने वाला है तो दोस्तों आपने देखा पूरी वीडियो के अंदर आपक जैडस एलेक्ट्रिकल यहां पर आप आ सकते हैं जो की सीलंपूर में रोड जाफरवाद वाले रोड पर यह सौप पढ़ती है पूरा एडरस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा तो समीर भाई एक चित मैं पूछना चाहूँगा अगर कोई भाई यह तो सोटें नेक्स वीडियो में गुटबाई एंटेक किया